नमस्कार दोस्तों, lockdown classes में आप लोगों का स्वागत है। चलिए आज 20 क्वेश्चन rrb ntpc के लिए लेकर आए हैं। बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन है जो कि rrb ntpc के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा, ठीक है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। 20 क्वेश्चन है, बहुत बेहतरीन है। जैसे नहीं बोला जाता है कि अंधेरे को सिर्फ रोशनी मिटा सकता है, वैसे ही अगर आपके लाइफ में अंधेरा होना तो एक बार आप तैयारी कर लो, एक बार अच्छे से मन से पढ़ लो, फिर आपकी पूरी लाइफ की प्रॉब्लम ही दूर हो जाएगा। चलिए ठीक है, बाद में बात करते हैं, पहले अपने टॉपिक पर ध्यान देते हैं। बहुत most important most important है, ठीक है, बीस क्वेश्चन है जीके जीएस का, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या बोल रहा है, प्रथम ओलंपिक खेल कहाँ हुए थे? प्रथम ओलंपिक खेल कहाँ हुए थे दोस्त? ठीक है, सब सबसे पहले कहाँ हुआ था? यूनान में हुआ था, ठीक है। कहाँ दोस्त? यूनान में, ठीक है। आइए थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं, इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि आखिर में यूनान में हुआ कैसे। देखिए खेल का जो प्रतियोगिता था ना, प्रारंभ खेल थी कि अठारह सौ अठारह सौ छियानवे ईस्वी में, अठारह सौ छियानवे ईस्वी में फ्रांस के, ठीक है, ये पहले ना, ये पहले बात हुआ था ना कि सबसे पहले कहाँ होगा, सबसे पहले फ्रांस में होगा। इसको फ्रांस के लिए बात किया जा रहा था कि जो ओलंपिक खेल की शुरुआत है ना, ये फ्रांस ले हो, ठीक है। ओलंपिक खेल कहाँ से स्टार्ट हो दोस्तों? फ्रांस ले स्टार्ट हो, ठीक है। उन्नीस ईस्वी में, उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में फ्रांस के बेरोन पियरे डी, ठीक है, कोबार्टिन, ठीक है, जो देखिए एक जगह का नाम है बेरोन पियरे डी कोबार्टिन के प्रयासों से, ठीक है, देखिए सबसे पहले खेलों का आयोजन बातचीत हुआ कि सबसे पहले खेल आयोजन कहाँ हो, तो फ्रांस में, ठीक है। उनमें एक लोग थे जिनका नाम था बोरेन पियारे डी कोआर्टिन, ठीक है, उनका मैं नाम लिख देता हूँ यहाँ पे, देख लीजिएगा। इन्होंने बहुत प्रयास किया कि ये खेल फ्रांस में ना होकर यूनान में हो, ठीक है, ये खेल फ्रांस में ना होकर कहाँ पे हो दोस्तों? यूनान में हो, ठीक है। उनका नाम क्या था? बोरेन पियरे डी कोबार्टिन, ठीक है। इन्होंने बहुत प्रयास किया, इन्होंने बहुत प्रयास किया कि ये गेम जो खेल था ओलंपिक का वो फ्रांस में ना होकर कहाँ हो जाए, यूनान में हो जाए, ठीक है, ठीक है। तो ये यूनान के ना एथेंस शहर में हुआ, ठीक है। जो पहला हुआ ना, ये किस शहर में हुआ दोस्त, जो ये खेल आयोजित हुआ ना, शहर का नाम लिख लो, ये शहर आपका एथेंस था, ठीक है। इस शहर में ओलंपिक का पहला शुरुआत हुआ था, ठीक है। इसका शुरुआत पहला, ये पहला शुरुआत हुआ था, ये प्रत्येक चार साल में एक बार किया जाता है, प्रत्येक चार साल में एक बार में किया जाता है, ठीक है। ये, ये जो है ना ओलंपिक खेल, ये जो है ना दोस्त ओलंपिक खेल समिति की स्थापना, या इसकी स्थापना जानते हैं कब हुआ था? इसकी स्थापना हुआ था अठारह सौ चौरानवे में। दोस्त इसकी स्थापना कब हुआ था? अठारह सौ चौरानवे में ओलंपिक खेल समिति का, ओलंपिक खेल समिति का आ, आपका स्थापना हुआ था अठारह सौ चौरानवे में। बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दे रहा हूँ, ठीक है। ओलंपिक खेल का आ, स्थापना कब हुआ था दोस्त? ओलंपिक खेल का स्थापना कब हुआ था? अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ था, ठीक है। अब पहला ओलंपिक खेल कब हुआ था? अठारह सौ छियानवे में, ठीक है। कब हुआ था दोस्त? अठारह सौ छियानवे में। कहाँ? यूनान में ना। यूनान के किस शहर में दोस्त? एथेंस शहर में। पहले कहाँ लोग माने कि पहले कहाँ प्लानिंग बना था होने के लिए? फ्रांस में, ठीक है। लेकिन फ्रांस में ना हुआ, किनके कारण हुआ? बोरेन पियरे डी कुबर्टिन के कारण फ्रांस में ना होकर, फ्रांस में ना होकर यूनान में हुआ, यूनान के एथेंस शहर में हुआ, ठीक है। और ओलंपिक खेल, जो ओलंपिक खेल है, इसकी समिति की स्थापना अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ था। और पहला ओलंपिक कब हुआ था? अठारह सौ छियानवे ईस्वी में, ठीक है। एक क्वेश्चन से तीन क्वेश्चन आपको चार क्वेश्चन मिल गया, ठीक है। एक क्वेश्चन से आपको कितना क्वेश्चन मिला भाई? चार क्वेश्चन मिला, ठीक ना, चार क्वेश्चन मिला, ठीक है। आइए अब आगे चलते हैं। आगे देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है। आगे क्वेश्चन बोल रहा है कि किस महान खिलाड़ी ने एक ओलंपिक खेल में संपूर्ण दस अंक प्राप्त किए? बता दो भाई कौन ऐसा थे, ठीक है। फेल्प्स थे, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही है। फेल्प्स एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो संपूर्ण दस अंक प्राप्त कर चुके हैं, जो संपूर्ण दस अंक प्राप्त कर चुके हैं, ठीक है। आइए आगे चलते हैं। आइए दोस्त थोड़ा सा आगे चलते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले देखिए क्या लिखा है, तोराह धर्म, तोराह धर्म का पवित्र ग्रंथ क्या है? तोराह धर्म का पवित्र ग्रंथ क्या है? इसका जानते हो दोस्त? इसका पवित्र ग्रंथ यहूदी है, ठीक है। यहूदी धर्म इसका पवित्र ग्रंथ है, ठीक ना। क्या है? यहूदी धर्म इसका पवित्र ग्रंथ है, ठीक है। जीव मिल्खा सिंह किस खेल से जुड़े हुए हैं? जीव मिल्खा किस खेल से जुड़े हुए हैं? बता दो भाई, किस खेल से जुड़े हुए हैं आप बता दो, किस खेल से जुड़े हैं? शतरंज से। किस खेल से दोस्त? शतरंज खेल से जुड़े हुए हैं, ठीक है। शतरंज खेल से जुड़े हुए हैं, ठीक ना। और आगे देखिए, आगे क्या लिखा है, अठारह सौ सत्तावन के भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में किसने लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त हुआ? किसने भाई, किसने लड़ते हुए? झांसी की रानी, ठीक ना। इन्होंने लड़ते हुए, इन्होंने ही लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त हुआ, ठीक है।
इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग और जानकारी ले लेते हैं झांसी की रानी के बारे में थोड़ा सा और थोड़ा सा देखिए, जो बता दे रहे झांसी की रानी झांसी में ना, झांसी में चार जून, चार जून अठारह सौ अंठावन, चार जून अठारह सौ अंठावन को इनके माने के नेतृत्व में विरोध की शुरुआत हुई, ठीक है। माने कि इनके नेतृत्व में युद्ध का शुरुआत हुआ, ठीक है। युद्ध का जब शुरुआत हुआ तो जिसमें रानी लक्ष्मीबाई ने ना वीरतापूर्वक युद्ध किया, ठीक है। माने ये इन्होंने युद्ध लड़ रहे थे, इनके ही देखरेख में युद्ध स्टार्ट हुआ और इन्होंने ना बहुत अच्छे से लड़ाई किया, ठीक है। लड़ाई किया, देखिए जो झांसी की जो पतन होता है ना गोलार, ठीक है, करते हुआ अंग्रेज को किससे, झांसी की रानी की लड़ाई किससे हो रहा था? झांसी की रानी जो लड़ रही थी किससे लड़ रही थी, ठीक है, वो अंग्रेज था, ठीक है। क्या था भाई? अंग्रेज था। उसका क्या नाम था? उसका क्या नाम था दोस्त? हारोज, ठीक है, उसका नाम यही था, ठीक है, उसका नाम यही था, ठीक है। उन्होंने लड़ाई नेतृत्व किया था और झांसी की रानी, झांसी की रानी मेरे दोस्त सत्रह जून अठारह सौ अंठावन को वीर गति प्राप्त हो गई। सत्रह जून अठारह सत्रह जून अठारह सौ अंठावन को वीर गति प्राप्त हुई, माने कि युद्ध में मारी गई, ठीक है, युद्ध में मारी गई, ठीक है ना। देखिए अठारह सौ संतावन, ठीक है, अठारह सौ संतावन के भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के किसके लड़ते हुए वीरगति प्राप्त हुई? झांसी की रानी। इन्होंने युद्ध की नेतृत्व किया था चार जुलाई अठारह सौ अंठावन में, ठीक है। ये अंग्रेज हर रोज से लड़ रही थी और सत्रह तारीख जून और अठारह सौ अंठावन में इनकी हत्या हो गई और ये मारी गई, ठीक है, और इन्होंने वीरगति की प्राप्त हुआ, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कोलावेरी डी गीत को, गीत जो यूट्यूब पर लोकप्रिय हुआ किस भाषा में दोस्त? ये तमिल भाषा में, ठीक है। किस भाषा में है भैया? ये तमिल भाषा में, ठीक है ना। आइए आगे चलते हैं, आइए आगे चलते हैं, आगे देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। प्राइड एंड, देखिए क्या दिया है, प्राइड एंड, देखिए हाँ, प्राइड एंड प्रिजुडिस किसके द्वारा लिखा गया उपन्यास है? किसके द्वारा है दोस्त? किसके द्वारा बता दो, किसके द्वारा है, किसके द्वारा, ठीक है, ये है शाह के द्वारा, ठीक है, किसके द्वारा? शाह के द्वारा लिखा गया उपन्यास है, ठीक है ना, शाह के द्वारा लिखा गया उपन्यास है।
ये आपका हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा ये आइंस्टीन के द्वारा, आइंस्टीन के द्वारा, सॉरी ये नहीं होगा, आइंस्टीन होगा, ठीक है, इसका आइंस्टीन होगा, ठीक ना। आगे चलते हैं। ग्रामीण बैंक का संस्थापक कौन था बता दो भाई, ग्रामीण बैंक का संस्थापक कौन था बता दो। इसका संस्थापक थे मोहम्मद यूनुस, मोहम्मद यूनुस इसका संस्था संस्थापक थे, ठीक है। आइए आगे चलते हैं। संग संगलू समिति किस किसके लिए नियुक्त की गई थी बता दो भाई, किसके लिए नियुक्त की गई थी, किसके लिए नियुक्त की गई थी? ये की गई थी टू जी स्कीम घोटाला के लिए। टू जी स्कीम जो घोटाला हुआ था ना, उसके लिए नियुक्त किया गया था, ठीक है। टू जी स्कीम घोटाला के लिए नियुक्त किया गया था, ठीक ना। आइए अब आगे चलते हैं। कंपनी रिचर्डसन इन मोशन किस किसके निर्माण से संबंधित है बता दो भाई, किसके निर्माण से संबंधित है, किसके निर्माण से संबंधित बता दो, बता दो भाई, बता दो। यह है चलचित्र से, ठीक है। किससे भाई? चलचित्र से, ठीक है दोस्त, किससे है? चलचित्र से ना, चलचित्र से संबंधित है, ठीक है। आइए आगे चलते हैं, आइए आगे चलते, ठीक है दोस्त, आइए आगे चलते हैं ना। हमारा अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन देखिए, नियाग्रा फॉल्स कहाँ स्थित है बता दो भाई, नियाग्रा फॉल्स कहाँ स्थित है? ये है यूएसए में, ठीक है। कहाँ स्थित है दोस्त? यूएसए में, ठीक है। आओ आगे चलते हैं। निम्न में से कौन बी आर आई सी राष्ट्र नहीं है बता दो भाई, कौन सा राष्ट्र नहीं है बता दीजिए, ठीक दोस्त। चलिए निम्न को देखिए, निम्न में से कौन बी आर आई सी, ठीक है, निम्न में से कौन बी आर आई सी का क्या बोल रहे हैं दोस्त, बी आर आई सी का राष्ट्र नहीं है बता दो भाई, कौन राष्ट्र नहीं है बी आर आई सी का? बी आर आई सी का मतलब होता क्या है ये भी बता दो आप, बता दो यार, जानते हो तो क्या दिक्कत है, बताने में कोई तो परेशानी है नहीं, बता दो, बता दो थोड़ा सा हम भी जान जाए। देखिए इसका इसका जो सही आंसर होगा ये होगा ब्रिटेन। और तो इसके बारे में जानकारी ले लेते हैं, आखिर में कहता क्या है, आखिरकार ये कहता क्या है, इसका मतलब क्या है। देखिए बी आर आई सी का मतलब है बी आर आई सी, ठीक है, इसका मतलब क्या है जानते हो? इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है ना कि जो पांच देश का एक समूह होता है, ठीक है, पांच देश का समूह है जिसमें ना ब्राजील है, याद कर लो, ब्राजील है, रूस है, भारत है, चीन एवं दक्षिण, ठीक है, दक्षिण अफ्रीका है। कौन कौन? ब्राजील, रूस, भारत, चीन एवं दक्षिण अफ्रीका, ठीक है।
इसमें तो तीनों है, इसमें पूछा राष्ट्र कौन नहीं है, तो ब्रिटेन एक ऐसा देश है जो राष्ट्र नहीं है, ठीक है, जो राष्ट्र में नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। भारतीय सरकार द्वारा दोहरी नागरिकता कब स्वीकृत की गई थी? बता दो भाई, बता दो भाई, भारतीय सरकार द्वारा दोहरी नागरिकता कब स्वीकृत की गई थी? कब की गई थी दोस्त, कब की गई थी दोस्त, बता दो यार, बता दो। 2005 में, ठीक है। कब की गई थी दोस्त? 2005 में, ठीक है। आओ आगे चलते हैं, आओ आगे चलते हैं। हमारा तेरह क्वेश्चन हो गया, लास्ट सात क्वेश्चन ये है, ठीक है। आओ हम लोग आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। आर आई टी कानून किस वर्ष प्रभावी हुआ? आर आई टी कानून बता दो भाई, आर आई टी कानून किस वर्ष हुआ था, बता दो, बता दो। इसका सही आंसर होगा 2005। इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं कि आर आई टी होता क्या है, आर आई टी होता क्या है, इसको भी समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। इसको भी समझना, राइट टू, देखो R I G H T, right to, ठीक है, राइट टू इंफॉर्मेशन, ठीक है, right to information, right to information. और इसको हिंदी में बोले तो सूचना का अधिकार बोला जाता है। क्या बोला जाता है दोस्त? सूचना का अधिकार, सूचना का अधिकार। दिख रहा है ना? हाँ दिख रहा है, सूचना का अधिकार। इसको दोस्त बोले तो क्या बोलते हैं? सूचना का अधिकार, ठीक है। क्या बोलते दोस्त? सूचना का अधिकार। इसका ही कब, किस वर्ष प्राप्त हुआ था? 2005 में, ठीक है। कब हुआ था दोस्त? 2005 में। आइए अब आगे चलते हैं। किस संशोधन द्वारा पंचायतों को संवैधानिक दर्जा दिया गया था? बता दो भाई, बता दो भाई, दिया गया था। इसका आपका हो जाएगा तिहत्तरवें संशोधन द्वारा, ठीक है, तिहत्तरवें संशोधन द्वारा, ठीक है। आगे चलते हैं। होची मी शहर, होची मी शहर, होची मी शहर को पहले क्या कहा जाता था? पहले क्या कहा जाता था मेरे भाई? पहले सैगान कहा जाता था। क्या कहा जाता था दोस्त? सैगान कहा जाता था। अब आगे चलते हैं। आगे क्या बोलता है? आगे बोलता है कि फिनलैंड की संसद कहलाती है। फिनलैंड की संसद क्या कहलाती है दोस्त? का संसद कहलाती है। क्या कहलाती है दोस्त? संसद कहलाती है। अब आगे चलते हैं। निम्न में कौन सी एक महत्वपूर्ण हरित गैस है? निम्न में कौन से एक महत्वपूर्ण हरित गैस है? बता दो, बता दो मेरे दोस्त, बता दो। इसका होगा carbon dioxide, option number B बिल्कुल सही आंसर है, कार्बन डाइऑक्साइड। आगे चलते हैं। लघु गणक, ठीक है, लघु गणक किसके द्वारा विकसित किया गया था? किसके द्वारा विकसित किया गया दोस्त? बता दो।
नेपियर के द्वारा। किसके द्वारा दोस्त? नेपियर के द्वारा, ठीक है। लास्ट बीसवां क्वेश्चन है। बीसवां क्वेश्चन क्या करें, कौन सा अम्ल कांच को घोल सकता है? कौन सा अम्ल कांच को घोल सकता है? बता दो मेरे भाई, कौन सा ऐसा अम्ल है जो कांच को घोल सकता है? इसका होगा ऑप्शन नंबर डी, हाइड्रोफोरिक अम्ल, हाइड्रोफोलिक अम्ल, ठीक है, ये कांच को भी घोल सकता है, ठीक है। चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें और शेयर करें। देखिए जैसे अंधेरे को ना, अंधेरे को उजाला ही मिटा सकता है, वैसे ही आपकी लाइफ को lockdown classes ही बदल सकता है। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर अपनी लाइफ बदलना है तो। अगर अपनी लाइफ बदलना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हाँ, डेली बने रहिए, डेली वीडियो देखते रहिए, ठीक है, और अपनी पढ़ाई भी डेली करते रहिए, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।